हलो दोस्तों सबको जन्मास्त्मी की बहुत बहुत बदाई हो बगवान आपकी जिंदिगी में खुशियां ही खुशियां लाएं तो आईए आज अब बनाते हैं क्रिस्न बगवान का भोग जन्मास्त्मी स्पेश्टल धनिया की पजीरी तो उसके लिए देखिए मैंने यह मि पहले हम क्या करेंगे कड़ाई में यह दनिये को भून लेंगे अब दीमी आज पर इसको भूनना है बहुत ज्यादा नहीं भूनना नहीं तो यह कड़वा हो जाएगा हलकी हलकी सी खुश्बू आने लगे जब तक हमें भूनना है इसको चलाते हुए देखिए और जो ब्रेथ में भी खा सकते हैं इसको और भगवान का तो यह प्रीय भोग है और बनाना एकदम आसान है तो यह देखिए हमारा दनिया बोन किया इसको में दो-तीन मिनटी बोना है अब इसको हम ठंडा करके और ग्राइंड कर लेंगे तो इसको हम ठंडा कर देते हैं प्लेट में अब क्या करेंगे हम उसी कडाई में एक चमज गी डाल देंगे और जो हमने ड्रैब टूट काटे ने इनको भी हम इसमें तर लेंगे तो तरले हुए का टेस्ट भी अच्छा आता है इसमें पंजीरी में इनको भी हम ज्यादा नहीं पस कडाई तो गरम ही है थोड़ी देर भून लेंगे इस तरह से तो यह भी हमारे करीब करीब भून गए देखिए अलका सा गोल्डन कलर आ गया ना यह मखाने में तो यह समझे लोग भून गया है अब चाओज्या हो तो अलग अलग भी भून सकते हो मतलब इसको फ्राइ कर सकते हो अम में थोड़े हैं ज्यादा निय डालते हैं options अब यह देखिए मैंने मिस्री पीस के इसको चांड लिया इसका बारिक पाउडर बना लिया चलनी में होके चांड लिया ऐसे ही यह धनिया भी मैंने बारिक पीस के और इसको भी चलनी में चांड लिया अब इसको हम मतलब मिला देंगे मिस्री को और इसको धनिया को मिला दें अब यह जो भी ड्राइब प्रूट हमने तले थे इनको भी इसमें डाल देंगे अब क्या करेंगे हम इसमें ऐसे तो यह सुखी सुखी लग लगी तो इसमें हम क्या करेंगे थोड़ा गी डाल देंगे इसे चम्बक से अलका सा ऐसी होनी चाहिए जो गले में अठके नहीं इस तरह से इसको मिला के देख लेंगे हमें और गी की इसमें जरुरत होगी तो हम और भी डालेंगे तो इसको पहले मिला लेते हम इस तरह से अब इसमें मुझे लग रहा है कि और गी डालना चाहिए तो इसमें मैं और थोड़ा गी डाल रही है थोड़ा थोड़ा ही बहुत ज्यादा नहीं डालना एक दम कम-कम डाल के देखना है आपको अब यह को भी हम मिक्स कर लेंगे फिर देखेंगे और जरुरत पड़ेगी था हम और भी डालेंगे इसमें हम किसी साइन आनी चाहिए हमारी पंजीरी में अब यह करीब करीब तैयार ही हो गई तो इसको हम प्रिशाद की थाली में कोई भी बरतन में निकाल के रखेते हैं और आप इसको ताय तो एक दो दिन पहले भी बना सकते हैं यह बिलकुल भी खराब नहीं होती बहुत ही बढ़िया बगवान की बोग के लिए तैयार होती है और प्रशाद में ब्रत करते हैं तो इसको प्रशाद में देते हैं तो खा सकते हैं अन्न वगरा नहीं खाते हैं बहुत से लोग ब्रत करते हैं तो इसको उपर से थोड़े ड्राइप्रूट से सजा देंगे हम और चीनी हमने डाली नहीं तो नुक्सान भी नहीं करेगी मिस्री है इसमें और बहुत ही बढ़िया परसाथ तैयार हो गया हमारा दनिये की पजीरी आप भी जरूर बढ़ाईए मेरे तरीके से और सब को हैपी जन्मास्ट मी तो यह देखिए कितनी बढ़िया लग रही है अब इसमें हम तुल्ची के पत्ते डाल लेंगे तो यह हमारा पून प्रशाद हो गया